नमस्ते फ्रेंड, मैं Savita Agarwal cooking with Savita में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के लिए घिया का हलवा बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आइए शुरुआत करते हैं, घिया का हलवा किस तरह बनाते हैं यह देखते हैं। घिया का हलवा बनाने के लिए हमें इन इन चीज़ों की आवश्यकता है। किसी हुई घिया। घिया को धोकर साफ कर कर किस तरह किसते हैं यह मैं पहले वीडियो में बता चुकी हूँ। आवश्यकता अनुसार किसी हुई घिया, स्वादानुसार चीनी, स्वादानुसार ड्राई फ्रूट, काजू, बादाम, पिस्ता बारीक कटे हुए, आधा कप देसी घी, स्वादानुसार इलायची पाउडर, एक ग्लास या आवश्यकता अनुसार दूध। तो चलिए घिया का हलवा बनाते हैं। सबसे पहले गैस पर धीमी आंच पर एक कढ़ाई रख दीजिए और कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने दीजिए। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए तब इस कढ़ाई में घी डाल दीजिए और घी को भी अच्छे से गर्म होने दीजिए। कढ़ाई में डाला हुआ घी जैसे ही गर्म हो जाए तब इस गर्म घी में किसी हुई घिया डाल दीजिए और डाले हुए इस घिया को घी के साथ अच्छे से 15 से 20 मिनट तक धीमी आंच पर हिला हिला कर भून लीजिए। इस तरह घिया को हिला हिला कर भूनने से हलवा खाने में स्वादिष्ट बनेगा। अगर आपने मेरे कुकिंग विद सविता इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास ही में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए अब इस किसी हुई घिया को भूनने के लिए रख देते हैं, लेकिन ध्यान रखना इस किसी हुई घिया को बीच-बीच में हिलाते रहना। अब गैस पर दूसरे साइड पर दूध गर्म करने के लिए रख देते हैं। गैस पर धीमी आंच पर एक पैन रख दीजिए और पैन को थोड़ा गर्म होने दीजिए। जैसे ही पैन गर्म हो जाए तब इस गर्म पैन में दूध डाल दीजिए और डाले हुए इस दूध को तेज आंच पर एक बॉईल आने तक रजा लीजिए। दूध उबल चुका है, अब गैस की आंच बंद कर दीजिए। तो चलिए अब गैस पर भूनने के लिए रखी हुई घिया को देखते हैं कि घिया अच्छे से भून कर तैयार हो चुकी क्या। तो देखिए 15 से 20 मिनट बाद घिया अच्छे से भून कर तैयार हो चुकी है।
इस भुनी हुई घिया में से खुशबू आने लगी है। अब भुने हुए इस घिया में स्वादानुसार बारीक कट किए हुए ड्राई फ्रूट को डाल दीजिए और डाले हुए इस ड्राई फ्रूट को घिया के साथ मिक्स होने तक अच्छे से भून लीजिए। अब भुने हुए इस ड्राई फ्रूट और घिया में आवश्यकता अनुसार दूध डाल दीजिए और दूध को घिया और ड्राई फ्रूट के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए, इस तरह घिया में दूध अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इस घिया और दूध में स्वादानुसार इलायची पाउडर डालकर इलायची पाउडर को दूध और घिया में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब स्वादानुसार चीनी डाल दीजिए और डाले हुए इस चीनी को घिया और दूध में अच्छे से भून कर मिक्स कर लीजिए। और इस तरह घिया में का दूध खत्म होने तक इस डाले हुए चीनी घिया को और दूध को अच्छे से मिक्स कर कर भून लीजिए। देखिए, इस तरह सभी डाले हुए चीज़ें अच्छे से भून कर तैयार हो चुके हैं। घिया में डाला हुआ दूध खत्म हो चुका है। घिया का हलवा बनकर तैयार हो चुका है। गैस की आंच बंद कर दीजिए और इस बनाए हुए घिया के हलवे को एक बाउल में निकाल दीजिए। अब इस बनाए हुए घिए के हलवे पर गार्निश के लिए स्वादानुसार ड्राई फ्रूट डाल दीजिए। मेरे इस रेसिपी के वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा। तो मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ। मेरे इस रेसिपी के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.